हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल अड्डा 247 जुडिशरी में। बिल्कुल मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि हमारे सारे ही राज्यों के लिए जुडिशरी के फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो गए, मतलब कि Pre + Mains की पूरी तैयारी हमारी अड्डा 24/7 टीम जुडिशरी के साथ आपकी संभव हो जाएगी। लेकिन अगर आपको एनरोल करना है तो हमारा बैच जो कि 59,999 का है, आप डिस्काउंट के लिए मेरा कोड यूज कर सकते हैं, दैट इज Y625। उसके बाद ये बैच आपको पड़ने वाला है 13,400 रुपए का। कैसे मिलेगा अभी मैं बता दूंगी। और उसके पहले एक बात और बताना चाहूंगी, आपसे शेयर करना चाहूंगी कि अगर आप एक से ज्यादा राज्यों की तैयारी करना चाहते हैं ना एक साथ, तो हमारा एक जुडिशरी का महापैक है, हमारा जुडिशरी का महापैक है, उसमें आपके टोटल सिक्सटीन, 16 से ज़्यादा स्टेट्स की तैयारी करवाई जाती है, ठीक है, 16 ज़्यादा स्टेट्स की तैयारी करवाई जाती है और ये महापैक आपका लाइव हो चुका है हमारे स्टोर पर। इसके लिए भी यदि आप आज के डेट में इनमें से किसी भी बैच पे एनरोल करते हैं, चाहे टारगेट स्टेट हो चाहे आपका महापैक हो, तो आपको यहाँ पर डबल वैलिडिटी मिलने वाली है। आपको कोड का ध्यान रखना है, Y625 का प्रयोग करना है और डेली लाइव क्लासेस अटेंड करने के लिए आपको आना है अड्डा 24/7 जुडिशरी के चैनल पर शाम को 6 बजे, भूलिएगा मत। और अब हम शुरुआत करते हैं अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन की, जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप गुजरात जुडिशियल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपनी तैयारी किस हिसाब से रखनी है। और सबसे पहले क्योंकि हमें पता है गुजरात एक रीजनल एरिया है, तो वहाँ पर वहाँ की एक लोकल लैंग्वेज है गुजराती, तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या है गुजरात में एग्जाम देने के लिए? यदि कोई हिंदी स्पीकिंग स्टेट से है, यूपी बिहार से है, तो क्या वो गुजरात में जज बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एलिजिबिलिटी की बात कर ले, सबसे पहली बात कि आपका भारतीय नागरिक होना जरूरी है। जरूरी नहीं है कि आप गुजरात के डोमिसाइल के हों, ठीक है, भारतीय नागरिक होना जरूरी है। इसके साथ साथ applicant must have permanent domicile of Gujarat in order to take the reservation benefits। पूरा पढ़ना जरूरी है, इसीलिए रिजर्वेशन का अगर आपको बेनिफिट चाहिए, फायदा चाहिए, तो तो गुजरात का डोमिसाइल चाहिए। लेकिन अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में जा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, no problem at all. Candidates must have completed the bachelor level education from a recognized university, मतलब कि यहाँ पर आपके पास एलएलबी की डिग्री होनी चाहिए, आप ग्रेजुएट होने चाहिए लॉ में। जो एज की बात कर लेते हैं तो एज 35 इयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, 35 इयर्स से कम होनी चाहिए। उसके बाद candidates who belong to the reserve category will be offered 3 years relaxation in the upper age limit, मतलब इनको 38 इयर्स तक एग्जाम देने की अनुमति है, ठीक है। उसके साथ साथ जो ऐसे एम्प्लॉयज हैं जो कोर्ट्स में ऑलरेडी काम कर रहे हैं, इनको यहाँ पर 40 इयर्स तक का समय दे दिया जाता है, क्योंकि इनको यहाँ पर 5 साल का रिलैक्सेशन मिल जाता है। तो जो डाउट था सबसे पहले वो क्लियर हो गया। अब यहाँ पर जो जिनको गुजराती नहीं आती वो एग्जाम कैसे देंगे उसके बारे में भी अभी बताऊंगी मैं यहाँ पर, ठीक है। जो आपका एग्जामिनेशन होगा वो 3 स्टेजेस में होगा।
पहला प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आने वाले हैं, दूसरा मेंस एग्जामिनेशन जहां पर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आने वाले हैं, और तीसरा आपका पर्सनल इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार। आगे बढ़ते हैं और एक एक को हम यहाँ पर डिस्कस करते हुए चलते हैं। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में आपके पास ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, सौ क्वेश्चंस आएंगे इनमें से, ठीक है। आपके जो प्री का एग्जाम होगा only hundred questions will be there and one mark each, मतलब कि हंड्रेड मार्क्स का ही आपका क्वेश्चन आने वाला है। उसके साथ साथ जो ड्यूरेशन होगी एग्जाम की 120 मिनट यानी कि दो घंटे होने वाली है। इसके साथ साथ एमसीक्यूज मैंने बता ही दिया, सारे आपके ऑप्शन जो क्वेश्चंस होंगे वो एक नंबर के लिए होगा और निगेटिव मार्किंग होगी 0.33, मतलब कि वन थर्ड निगेटिव मार्किंग आपकी होने वाली है। तो यहाँ पर आपको बड़ा केयरफुल रहना है क्योंकि सौ ही प्रश्न आ रहे हैं, सौ ही नंबर के लिए आ रहे हैं, वन थर्ड निगेटिव मार्किंग हो जा रही है, इस वजह से कट ऑफ आपकी हाई जा सकती है, लगभग पचहत्तर प्रतिशत के आसपास जाती है गुजरात की कट ऑफ। जो लैंग्वेज होगी ना 75 क्वेश्चंस की प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में वो अंग्रेजी होगी और उसके अलावा जो 25 रिमेनिंग क्वेश्चंस होंगे वो गुजराती में होंगे। और गुजराती सीखने के लिए या तो आपके पास गुजराती आती है, आपको ऐसा सर्टिफिकेट होना चाहिए, या फिर गुजराती की आप कोचिंग ले सकते हैं, गुजराती आप थोड़ी बहुत सीख सकते हैं और यहाँ पर अपीयर हो सकते हैं, गुजरात में एग्जाम दे सकते हैं और सिलेक्ट भी हो सकते हैं, एज अ जज सिलेक्ट हो सकते हैं। मेरे अपने दोस्त सिलेक्ट हुए हैं यार, यूपी के लोग सिलेक्ट हुए हैं, तो गुजराती आप सीख करके कर सकते हैं। इस सेशन के बाद एक बार देखिएगा आप खोल करके, गुजराती और हिंदी में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होता है, Gujarati is relatively easy language, ठीक है। आगे देखिए, exam will consist of questions from the following areas. कहाँ कहाँ से आएंगे? आईपीसी आएगा, सीआरपीसी आएगा, एविडेंस एक्ट आएगा, गुजरात का जो स्पेसिफिक है गुजरात प्रोहिबिशन एक्ट इन 1949, जो पहले ओल्ड बॉम्बे प्रोहिबिशन एक्ट था वो आएगा, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट का ओनली चैप्टर 17 आने वाला है, ठीक, सीपीसी आएगा, लिमिटेशन एक्ट आएगा, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आएगा और संविधान आएगा, ठीक है। संविधान से आपका पार्ट थ्री आएगा, पार्ट फोर ए आएगा, ठीक है। उसके बाद आपका एक जो अलग भाग है पार्ट सी जनरल नॉलेज, ये भी पूछा जाएगा, क्योंकि आपसे सौ ही सवाल पूछने हैं और पचहत्तर ही इनसे रिलेटेड पूछने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आपके लिए चीज़ों को थोड़ा टफ कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए जो आकाश है ना, जो छतरी है, उसको बहुत बड़ा बना दिया गया है, आपको बहुत बड़ा एरिया कवर करना पड़ेगा यहाँ पर जज बनने के लिए, लेकिन किया जा सकता है, करते तो हैं ही लोग, जो लोग करते हैं ना उनको किसी एक्सक्यूज की जरूरत नहीं पड़ती है, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। जनरल नॉलेज में क्या क्या आएगा आपका? इंग्लिश लैंग्वेज आएगी, टेस्ट ऑफ रीजनिंग आएगा, न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी आएगी और बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर आने वाले हैं, जो कि बड़े ही आपके ऐसे होते हैं ना कि किसी सामान्य व्यक्ति को जिनकी नॉलेज होती है, इसके लिए आपको कुछ बहुत अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मेंस पर आ जाते हैं, मेंस एग्जामिनेशन कैसे होगा, तो ये सब्जेक्टिव होगा, नैरेटिव टाइप होगा, ये तो हमें पता ही है। मेंस एग्जामिनेशन में आपके दो पेपर होते हैं, ठीक है, दो ही पेपर होते हैं।
पेपर वन और पेपर टू की जो मेंस की रिटन एग्जामिनेशन की भाषा होती है वो अंग्रेजी होती है, ठीक है, अंग्रेजी में ही आप दे सकते हैं। उसके अलावा जो आपको आंसर देने होंगे आ, ये आप इंग्लिश या तो गुजराती में दे सकते हैं। जो आपके पास क्वेश्चन पेपर आएगा वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश मीडियम में आएगा और आंसर्स आप चाहें तो इंग्लिश में लिख सकते हैं और चाहे तो गुजराती में लिख सकते हैं, वो चॉइस होती है। मतलब कि गुजराती कितनी आ रही है बाहर वालों के लिए, आउटसाइडर्स के लिए पच्चीस नंबर की तो आ रही है, पच्चीस सवाल ही तो आ रहे हैं। और अगर आप लॉ में अच्छा कर लेते हैं तो पचहत्तर प्रतिशत के आसपास ही जाती है कट ऑफ, तो बिल्कुल बड़े आराम से आप सिक्योर कर सकते हैं कट ऑफ को। तो गुजरात का फॉर्म जब भी आए आपको भरना चाहिए, रिलेटिवली गुजरात का पेपर सिंपल होता है, ठीक है। क्रिमिनल लॉ में क्या क्या आएगा, 75 मार्क्स का आता है मेंस, खाली 75 मार्क्स का। ड्यूरेशन होती है ढाई घंटे, ढाई घंटे का पेपर होता है। इसमें आपसे क्या क्या पूछेंगे पेपर वन में, IPC, CrPC, evidence act, probation of offenders act, बहुत ही प्यारा एक्ट है, बहुत ही अच्छा एक्ट है, इसको सीआरपीसी के साथ पढ़िएगा जब भी पढ़िएगा, ठीक है। उसके साथ juvenile justice care and protection act, protection of women from domestic violence act, Gujarat prevention of gambling act, immoral traffic prevention act, pre conception and pre natal diagnostic techniques prohibition act, negotiable instruments act और registration of births and deaths act. अब यहाँ पर जो आपको एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स दिख रहे हैं ना, ये बिल्कुल भी बर्डन वाले हैं ही नहीं, ये बिल्कुल भी लोड वाले हैं ही नहीं, क्योंकि काफ़ी सिंपल एक्ट्स है, जब आप इनको पढ़ेंगे तो बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है। और जहाँ तक मैंने बताई ना महापाक की बात, तो महापाक में ना जो एक्स्ट्रा दिख रहे हैं ना आपको, ये सारे भी कवर्ड मिलेंगे, अंग्रेजी और हिंदी दोनों में मिलने वाले हैं। और जहाँ तक फाउंडेशन कोर्सेज की बात है तो फाउंडेशन के सब्जेक्ट्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे, है ना। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, पेपर टू की बात कर लेते हैं। पेपर टू जो होगा आपका सिविल लॉ का होगा, 75 मार्क्स के लिए होगा और ढाई घंटे का पेपर होगा आपका, ठीक है। सीपीसी आएगा, लिमिटेशन आएगा, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आएगा, पार्टनरशिप आएगा, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट आएगा और गुजरात का कोर्ट फीस एक्ट आएगा। इसके अलावा आपका एक तीसरा पेपर होगा जो कि खाली गुजराती लैंग्वेज का होगा, ठीक है, पचास नंबर के लिए होगा और डेढ़ घंटे का पेपर ये होने वाला है, ठीक है। तो लिमिटेड ही आता है यहाँ से, कुछ ऐसा एक्सेप्शन नहीं है जो आपसे पूछ लिया जाएगा, तो बिल्कुल आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं और बहुत अच्छे से इसको क्वालिफाई कर सकते हैं क्योंकि लोगों ने करा हुआ है। उसके बाद हम आ जाते हैं वाइवा वोस पर, इंटरव्यू पर। ये आपका मौखिक होता है, इसमें कुछ भी लिखित नहीं होता है। वाइवा जो होता है यहाँ पर पचास नंबर के लिए होता है और इसका जो ऑब्जेक्टिव होता है ना, ये चेक करना होता है कि जो कैंडिडेट है, हमें ये तो पता है कि इसको लीगल लॉ की नॉलेज है, क्योंकि प्री क्वालिफाई कर लिया, मेंस क्वालिफाई कर लिया, इंटरव्यू में आकर के बैठे हैं तो बिना नॉलेज के तो नहीं बैठे हैं। तो यहाँ पर क्या चेक होता है, मेंटल अलर्टनेस चेक होती है, नॉलेज ऑफ लॉ चेक होती है, clear and logical exposition check होता है, बैलेंस ऑफ जजमेंट चेक होता है, क्योंकि आपको जज बनना है, आपकी स्किल्स क्या है, एटीट्यूड कैसा है, एथिक्स कैसा है, पावर ऑफ एसिमिलेशन कैसी है, पावर ऑफ कम्युनिकेशन कैसी है, कैरेक्टर कैसा है, इंटेलेक्चुअल डेप्थ कैसी है और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मतलब कि आपका एक्चुअल में ये पर्सनालिटी टेस्ट होने वाला है। तो यदि आप गुजरात में जज बनना चाहते हैं तो आप बिल्कुल बन सकते हैं, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको रोक सके, और थोड़ा बहुत गुजराती पढ़ना पड़ेगा और उतने से आपका पेपर हो जाएगा, ठीक है। आपसे एकदम फ्लुएंसी नहीं मांगी जा रही है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत तो आना ही चाहिए। मिनिमम मार्क्स सिक्योर कर लीजिए और आपका सिलेक्शन गुजरात जुडिशरी में हो जाएगा। पेपर सिंपल आता है, इसलिए आपके लिए आसान होगा इसको तैयार करना। आगे की बात कर लेती हूँ मैं। अब आगे की बात मेरी यही तक थी कि अगर आप आज के डेट में हमसे कोई भी जुडिशरी का फाउंडेशन बैच लेते हैं या फिर महापैक लेते हैं तो आज की डेट में आपको डबल वैलिडिटी मिलने वाली है। जी हाँ, आपको जो नौ महीने का नौ महीने का कोर्स है वो आपको अट्ठारह महीने के लिए मिलने वाला है, चाहे वो बिहार हो, यूपी हो, हरियाणा हो, मध्य प्रदेश हो, दिल्ली हो, कोई सा भी हो। इसके साथ साथ महापैक पर भी डबल वैलिडिटी का ऑफर है। कैसे क्लेम कर सकते हैं, एक बार मैं आपको महापैक दिखा देती हूँ कैसे क्लेम करना है, क्योंकि गुजरात का हमारा अलग से स्पेसिफिक बैच नहीं है, बट महापैक में आपको गुजरात के जो स्टेट स्पेसिफिक लॉज है वो हम कवर करवाएंगे, ठीक है। गूगल पे जाना है, अड्डा 24/7 सर्च करना है, पहले लिंक पर आपको जाना है। जब आप पहले लिंक पर चले जाते हैं तो आपको यहाँ पर ऑल कोर्सेज में जाना है। ऑल कोर्सेज से आप यूपीएससी में जाएंगे और यूपीएससी से आप स्टेट जुडिशरी पीसीएसजे में जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर गुजरात के लिए अलग से बैच नहीं है और हम गुजराती में पढ़ा भी नहीं सकते। बट हाँ, गुजरात में जो लॉ आते हैं वो तो पढ़ा ही सकते हैं, क्योंकि कानून तो वही है, कानून की बेरक तो वही आती है, तो बिल्कुल इंग्लिश और हिंदी में आपको वो करवा दिया जाएगा। गुजरात के लिए आप एक बार बात करके देखिएगा, हमसे अगर हो पाएगा तो हम गुजराती के लिए भी कुछ इनिशिएटिव ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जुडिशरी महापैक में आपको जाना है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे कि आपको 638 ई बुक्स पहले से मिलने वाली है। किसकी है ये? जीएस की है। जीएस वाला जो पोर्शन है इसके लिए भी आपको कहीं और नहीं जाना है, जीएस का भाग भी हम यहीं से कवर करवा देंगे। आपका ई बुक्स मिलेंगे, जीएस की क्लासेस भी मिलेंगी, ऐसा नहीं जीएस की क्लासेस नहीं मिलेंगी, जीएस की क्लासेस भी मिलने वाली है, सब मिलेगा, ठीक है। आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, मेंटोरशिप भी मिलेगी, और जितने भी नए लाइव कोर्सेज आएंगे ना, जितने भी नए लाइव बैचेस आएंगे, सबका एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है। तो जब तक आपकी वैलिडिटी है ना, तब तक आप जितने कोर्सेज चाहें उतने कोर्सेज देख सकते हैं जुडिशरी के। अगर हम फ्यूचर में कोई क्रैश कोर्स लेकर के आते हैं किसी स्टेट के लिए ना, वो भी आपको महापैक में मिल जाएगा। महापैक में आपको सब कुछ मिलने वाला है, ठीक है। अगर मैं बात करूंगी कौन कौन से एग्जाम है, यूपी हो गया, बिहार हो गया, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, जम्मू और Kashmir, Maharashtra, West Bengal, Gujarat, Orissa, all north east state judiciary. North east में तो बहुत सारे स्टेट्स हैं, बट हमने इसको एक ही में लिखा है, तो 16 से ज़्यादा स्टेट्स आपके सामने हैं। यहाँ पर सारी आपको नोट्स दिए जाएंगे, सारी आपको क्लासेस मिलेंगी, रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगे जो पहले हो चुके हैं वो भी मिलेंगे। और जब तक महापैक की वैलिडिटी है तब तक जितने भी नए लाइव बैचेज आने हैं सारे के सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, बाय नाउ करना है, और बाय नाउ करके आपको यहाँ पर कूपन कोड एंटर करना है मेरा, क्योंकि आपसे मैं अस्सी हज़ार रुपये लेकर क्या करूँगी, कुछ नहीं करूँगी, है ना। तो वाई छः सौ पच्चीस लगा लीजिए। वाई छः सौ पच्चीस लगाने के बाद आपको यहाँ पर 77% ऑफ मिल जाता है, ठीक है। लेकिन मैं आपको 78% दिलवाऊंगी। पूछो कैसे, देखो 77% तो मेरे कोड से मिल गया। अड्डा 24/7 की मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ये हमारी एंड्रॉयड और एप्पल दोनों पर ही अवेलेबल है, ठीक है। दोनों से डाउनलोड करके किसी से भी आप डाउनलोड करेंगे ना तो पहली बार डाउनलोड करने पर और रजिस्ट्रेशन करने पर आपको 399 फ्री कॉइन्स मिल जाएंगे, उनको यूज़ कर लीजिएगा और आपको हमारा महापैक पड़ेगा अट्ठारह हज़ार रुपये का। अट्ठारह हज़ार रुपये में आपको law, GK, GS, current affairs, सारे नोट्स, पीडीएफ्स, चाहे लॉ के हों चाहे जीएस के हों, सारे टेस्ट सीरीज, मेंटोरशिप, सारे राज्यों के लिए फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम जिनका मेंस हो जाता है उनके लिए सब कुछ मिलने वाला है मात्र अट्ठारह हज़ार रुपये में। मुझे नहीं लगता पूरे हिंदुस्तान में सभी राज्यों की सभी राज्यों की तैयारी आपको कोई और करवा रहा होगा इतने से रुपए में। और हमारा क्वालिटी कंटेंट आप लोगों को पता ही है, जितने पेड बैचेस चल रहे हैं सेटिस्फैक्शन लेवल बहुत अच्छा है, फीडबैक बहुत अच्छा है। दैट्स वाई स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पर हम ऐसा पैक लेकर के आए हैं जिसमें से अगर वो किसी भी राज्य का एग्जाम देना चाहें, किसी भी राज्य में जज बनना चाहें तो वो बन सकते हैं। उनके सपनों को पूरा करने से कोई नहीं रोकेगा। और हाँ, अड्डा 24/7 जुडिशरी की टीम हमेशा खड़ी रहेगी आपके सपनों को पूरा करने के लिए। कोड का ध्यान रखिएगा, कोड आपको यूज करना है Y625। और ये एक मेरा कोड है, ये फैकल्टी कोड जो होता है ना, ये आपके लिए बहुत मददगार साबित होता है क्योंकि फिर आप फैकल्टी की मेंटोरशिप में आ जाते हैं। तो कोड यूज़ करना मत भूलिएगा। और शाम को छः बजे डेली मेरी क्लास होती है लाइव अड्डा 24/7 जुडिशरी के चैनल पर, तो वो अटेंड करना भी मत भूलिएगा। और हाँ, सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, यदि पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, all the very best.